वेल्कम टू केवी नसरी मैं केवी नसरी के तरफ से बात कर रहा हूं कलकाता वेज ब्रेंगल से आज आप लोगों को देखाने वाला हूं काश्मीरी एपल बेर का कैसा महा फार्मिंग करते हैं मतलब फार्म में कैसा अभी इसका हाला थे काल इदर बहुत बारिश हुआ था इसलिए अभी भी जमीन में पानी जमा हुआ है आज का तारीक है ऑक्टोबर का साथ तारीक अब देखो आभी पेड़ का हालत कैसा है पूरा मतलब कितना फिलावर है नया फ्रूट भी पकरना सुर्वे स्टाट कर दिया है अभी इस टाइम में जो प्लांड का गैप है मेरा इधर बहुत मतलब गैप नहीं रखता इसमें पांच फीट और इधर का आट फीट पांच फीट बै आट फीट लगाया एक साल का पोदा है और यह एक बहुत फाइदेमान एक फार्मिंग का तरिकाए है यह देखो इधर माचा बनाया हुआ है क्योंकि यह जब फ्रूट पकड़ेगा तो डाली तोड़ ना जाए इसलिए यह माचा बनाया मेरा इधर इसलिए इसका गैप जादा नहीं रखता क्यूंकि यह एक साल या दो साल रखते हैं उसके बाद फिर से एक उख़र के नया पुदा लगाता है कश्मीरी बेर कैसा है सबको तो मालूम है अलग से कुछ बताने की जरूरत नहीं है और इसमें जब मतलब अभी तो फ्रूट नया नया पकड़ा है फिर से मैं दुवारा एक वीडियो बनाऊंगा इसमें कैसा फ्रूटिंग आता है मतलब कैसा फ्रूट मैच्यूर होने का कैसा साइज रहता इसका सब में दिखाऊंगा तो ऐसे वीडियो देखने के लिए मेरा चैनल से जुडा रहना लाइक और शेयर कमेंट करना ना भूले चैनल को सब्सक्राइब करना और इसका पेड़ हम लोग बाहर सेल करते हैं वाल इंडिया सप्ली करते हैं किसी को चाहिए तो कॉंटक कर लेना डिस्क्रिप्शन में इसका नमर भी मिल जाएगा और इसका उधावी में देखाने हो लाँ यह है कश्मीली बेर का प्लांट अभी छोटा है हम लोग जो बाहर में सेल करते हैं इससे भी बड़ा प्लांट सेल करते हैं करते हैं